हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल LATEST LEARN PHARMACY में। आज हम लेकर आए हैं आपके nutraceuticals का पार्ट नंबर टू, जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं health benefits and role of nutraceuticals in ailment like diabetes, severe disease, cancer, irritable bowel syndrome and various gastrointestinal disease. ये आज पूरा टॉपिक आज इस video में कवर अप होने वाला है, तो आप लोग video को पूरा देखिएगा जरूर। तो आइए हम अपना शुरुआत करते हैं nutraceuticals Health Benefits के ऊपर, जिसमें हमको पढ़ना क्या है Diabetes के बारे में, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम के जो डिजीजेस होते हैं जैसे माइक्रोकार्डियल इन्फेक्शन हो गया, हार्ट अटैक हो गया, कार्डियक अरेस्ट हो गया, इन सब के विषय में कौन कौन से nutraceuticals काम आते हैं, Cancer में कौन कौन से न्यूट्रास्यूटिकल प्रिवेंट करते हैं, आईबीएस का मतलब इंटेस्टाइनल बाउल सिंड्रोम बोले या फिर हम बोले कि Irritable Bowel Syndrom बोले, एंड GIT disease जो भी हमारी पेट की समस्या होती है उन सब में कौन कौन से nutraceuticals का क्या क्या यूज होता है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूं कि जो nutraceuticals होते हैं ये आपको कब काम करते हैं और कब काम नहीं करते हैं। देखिए, अगर आप किसी डिजीज से ग्रसित होने वाले हैं, इसका मतलब क्या है कि वो प्री स्टेट में, इसका मतलब जैसे Diabetes है तो Diabetes आपको होने वाला है, आपको ऐसा लक्षण आ रहा है कि Diabetes हमको होने वाला है, तब अगर आप nutraceuticals का यूज करते हैं तो आप उससे प्रिवेंट हो सकते हैं। इसका मतलब हम सिंपल लैंग्वेज में कहें तो जो nutraceuticals होता है वो एक्ट एज प्रिवेंट करता है किसी भी डिजीज को आने से, ना कि क्योर करता है। अगर अगर आपको एक बार डिजीज वो हो गई तो वो nutraceutical चाहे आप जितना आप इंटेक करते रहेंगे वो आपको ट्रीट नहीं कर पाएगा, वो आपको क्योर नहीं कर पाएगा। केवल क्या करेगा, थोड़ा सा सिम्टम्स जो उसके होते हैं, जैसे Diabetes का सिम्टम्स का जैसे थकान वगैरह, थ्रस्ट वगैरह, इन सबसे आपको रिलीफ दे सकते हैं, लेकिन इसको पूरी तरह से ट्रीट या क्योर नहीं कर सकते हैं। तो हम सिंपल लैंग्वेज में अगर ऐसा कहें जो हमारे nutraceuticals होते हैं ये केवल प्रिवेंटिव होते हैं और हेल्थ के लिए बेनिफिट होते हैं। तो ये जैसा कि आप जानते हैं कि आए दिन जैसे ये हमारा जो ज़माना चल रहा है, जो हमारा युग चल रहा है, इसमें आए दिन एक ना एक रिसर्च होते रहते हैं, कभी कुछ रिसर्च होता है, कभी कुछ रिसर्च होता है, ठीक है ना। तो ऐसे कुछ ना कुछ एडवांस रिसर्च होते रहते हैं। तो उन्हीं रिसर्च के आधार पर यह बताया गया कि जो nutraceuticals होते हैं ये हमारी बॉडी को बेनिफिट देने के लिए, जो हमारे अंदर क्रोनिक डिजीज होने वाली होती है उनमें एक क्रूशियल रोल, क्रूशियल रोल का मतलब एक अहम भूमिका निभाते हैं कि वो चीज ना आ पाए। जैसे एग्जांपल के तौर पर Diabetes, अगर आप शुरू से डाइट अपनी कंट्रोल करके रख लें, बराबर एक्सरसाइज कर रहे हैं तो आपको Diabetes नहीं होगा। कैटरेक्ट का मतलब क्या होता है, जो मोतियाबिंद हो जाते हैं आपकी आंखों में। Cardiovascular disease, ये तो सिंपल सा अगर आप समझ लें कि अगर आपने हेल्थ जैसे कहते हैं कि ज़्यादा तेलीय मतलब औषधीय चीज़ ना खाइए, ज़्यादा तेलीय चीज़ ना खाइए, ठीक है। GIT disease का मतलब कि ज़्यादा मसालेदार चीज़ मत खाइए। तो ये सब हमारे क्या आते हैं nutraceuticals के अंतर्गत आते हैं। Nutraceuticals का यूज कीजिए, फाइबर्स खाइए, तो GIT के डिजीज जो होगी वो आपसे दूर रहेंगे। फाइबर्स में जैसे आम हो गया, अमरूद हो गया, रसना हो गया, जो रसना का पैकेट आता है, ठीक है, ट्रोपिकाना का जो जूस आता है, ऑरेंज जूस आता है, ये सब आप इंटेक कीजिए, ये सब आप लीजिए तो आपको जो GIT की प्रॉब्लम है उससे आपको निजात मिलेगी। ये सारी चीजें these can be prevented by using nutraceutical. और ये सारी जो चीजें हैं इन सबको हम क्या nutraceutical से केवल प्रिवेंट कर सकते हैं, ना कि उसको ट्रीट या क्योर कर सकते हैं। तो एज पर our syllabus हमारा सबसे बड़ा जो टॉपिक वो क्या है, Diabetes है।
आप जानते हैं कि Diabetes क्या होता है, जब हमारे ब्लड ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाता है तो इस condition को हम क्या बोलते हैं, Diabetes. सिंपल लैंग्वेज में हम सिंपल भाषा में ऐसा बोल सकते हैं कि जो हमारे बॉडी के अंदर पैंक्रियाटिक सेल में बीटा सेल होती है, उससे जो सिक्रेशन होने वाला इंसुलिन होता है उसका या तो इफेक्ट हमारी बॉडी के ऊपर कम पड़ जाता है, या उसका सिक्रेशन कम हो जाता है, या पैंक्रियाटिक बीटा सेल हमारी डैमेज हो जाती है, जिसके वजह से इंसुलिन का सिक्रेशन नहीं हो पाता है। तो उस condition में क्या होता है कि हमारे ब्लड के अंदर जो ग्लूकोज का लेवल होता है, जो कार्बोहाइड्रेट का लेवल होता है, वो एलिमिनेट हो जाता है। इसका मतलब क्या होता है, वो बढ़ जाता है, एलिवेट हो जाता है। तो उस condition को हम क्या बोलते हैं, Diabetes. अब Diabetes को हम कैसे क्योर कर सकते हैं, ये अलग टेम्पर है, ये अलग टेम्पलेट है, लेकिन हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं कि कौन कौन से nutraceuticals हम अगर यूज करें तो आने वाले भविष्य में या आने वाले समय में हमको Diabetes से खतरा ना हो सके, इसके बारे में आज हम देखते हैं, ठीक है ना। तो ये हो गई सिंपल सी आपकी Diabetes. अब उसके बाद क्या क्या आप कौन कौन से nutraceuticals यूज करेंगे, तो सबसे पहला आता है आइसोफ्लेवोनोन्स। जो क्या होता है, आइसोफ्लेवोनोन्स क्या होता है, आपके सेकेंडरी प्लांट मेटाबोलाइट्स होते हैं, ठीक है ना, जिसके अंदर लाइक लगभग 15 से 16 कार्बन की चेन पाई जाती है और ये एसेंशियल होते हैं आपकी बॉडी के लिए, जो डिफरेंट टाइप के, चाहे वो Diabetes हो, चाहे वो Cancer हो, चाहे कैटरेक्ट हो, चाहे CVD की डिजीज हो, किसी भी टाइप की डिजीज हो, ये आपके लिए एक, एक कवच का तरीके से काम करते हैं, मतलब उससे प्रोटेक्शन आपको, जैसे किसी भी वेजिटेबल जैसे करेला वगैरह हो गया, इन समय आइसोफ्लेवोनॉल्स बहुत ही अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसलिए बोला जाता है कि जो आपकी हरी सब्जियां होती है आपके इम्यून सिस्टम को बूस्टअप करती है, आपको विभिन्न प्रकार की जो बीमारियां होती है उससे लड़ने के लिए आपको सहायता प्रदान करती है। उसके बाद आता है ethyl ester of omega three fatty acid. अब देखिए ये जो ओमेगा थ्री फैटी एसिड है ये रिस्पॉन्सिबल किसके लिए होता है, जो इंसुलिन का फॉर्मेशन होता है आपकी बॉडी के अंदर, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है ओमेगा थ्री फैटी एसिड। उसके बाद डाइटरी फाइबर, डाइटरी फाइबर मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं पिछले video में nutraceuticals के अंदर, ऐसे पदार्थ या ऐसे फल या ऐसी सब्जियां जिनके अंदर रेशे पाए जाते हैं, जैसे आप बनाना खाते हैं उसके अंदर धागे पाए जाते हैं, आम खाते हैं, आम में भी क्या धागे टाइप के होते हैं, ठीक है ना, अमरूद खाते हैं, सेब खाते हैं, ठीक है ना, तो ये सब कहते हैं डाइटरी फाइबर्स होते हैं एंड सर्टेन मिनरल्स, और मिनरल्स के द्वारा हम जो Diabetes है इसको कंट्रोल कर सकते हैं, इसको प्रिवेंट कर सकते हैं, यह हमारे बॉडी के ऊपर हावी ना हो सके, हम उसको यूज कर सकते हैं। सबसे अच्छी Diabetes की जो दवा है वो क्या आपकी जामुन का बीज है। जामुन आप खाइए, आपको Diabetes कभी नहीं होगा। सिंपल, अगर आपको ऐसा लगता है जेनेटिकली आपको Diabetes हो सकता है तो आप क्या कीजिए, सिंपल सा जामुन लीजिए, जामुन के जितने बीज होते हैं बीज को इकट्ठा कर लीजिए, उसको पीस के पाउडर और सुबह क्या कीजिए गर्म पानी से खा लिया कीजिए। गारंटेड मैं दे रहा हूँ, अगर आपको Diabetes हो गया तो उस दिन मैं आपको चैनल बंद कर दूंगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ आप अगर, अगर जेनेटिकली है, जैसे आपके परिवार के अंदर किसी को है, तो ये चीज़ आप यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। अब बात आती है कि कौन कौन से ऐसे nutraceuticals हैं जो कि हम डायबिटिक के condition में यूज करते हैं। तो सबसे पहले आता है फ्लेवोन्स। अब ये काम कैसे करता है, जैसे पैरासीटामोल टेबलेट आप लेते हैं तो वो क्या करता है, हाइपोथैलेमस को क्या करता है, मैसेज करता है। उसके बाद आपका जो एलिवेटेड टेम्परेचर होता है बॉडी का वो क्या होता है, डाउन हो जाता है। उसी प्रकार से ये फ्लेवोनोन्स होते हैं, ये क्या होते हैं, ये एक्चुअली होते हैं फ्लेवोनाइड्स। जैसा कि मैंने आपको बताया सेकेंडरी प्लांट मेटाबोलाइट्स होते हैं, इनके अंदर 15 से 16 कार्बन की चेन पाई जाती है।
अब ये काम कैसे करते हैं? ये सिंपली क्या करते हैं, जो आपकी पेनक्रियाज की बीटा सेल है इनके फंक्शन को बढ़ा देते हैं। अब बीटा सेल का फंक्शन क्या है? बीटा सेल का फंक्शन ये है कि वो इंसुलिन का सिक्रेशन करते हैं। तो डायबिटिक condition में होता क्या है कि आपकी जो बीटा सेल होती है वो इंसुलिन का सिक्रेशन अधिक मात्रा में या सफिशिएंट क्वांटिटी में नहीं कर पाती है, तो आपको डायबिटिक condition हो जाती है। अब जो हमारे फ्लेवोनोइड्स है वो क्या कहते हैं, जो बीटा सेल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है या जो उसकी फंक्शन उसको इंप्रूव कर देंगे। अब जैसे उसको इंप्रूव करेंगे, जैसे उसके फंक्शन को बढ़ाएंगे, तैसे तुरंत क्या होने लगेगा, आपके बीटा सेल से जो इंसुलिन का सिक्रेशन वो थोड़ा और ज़्यादा होने लगेगा। और जैसे ही जैसे उसका अमाउंट बढ़ेगा तुरंत आपका जो एलिवेटेड ब्लड शुगर है वो आपका डाउन हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, न्यूट्रल हो जाएगा। And stimulation of glucose uptake, और क्या करते हैं, ग्लूकोज अपटेक। अब देखिए ग्लूकोज अपटेक का मतलब क्या, जैसे आपके जो सेल्स हैं उनके द्वारा जो ग्लूकोज का अपटेक, मतलब सिंपल जैसे खाने की जो प्रक्रिया होती है कि आपके जो टिश्यू हैं, जो आपके सेल्स हैं वो ग्लूकोज को खा जाते हैं, उसी को बोलते हैं ग्लूकोज अपटेक। उसको भी क्या करता है, स्टिमुलेट कर देता है। अब जैसे जो आपकी टिश्यू है जैसे ग्लूकोज को खा लेगी उसमें एंथैल्पी निकलेगी, आपकी बॉडी के अंदर एक एनर्जी बन जाएगी। तो जो ग्लूकोज होगा वो आपके किस में कन्वर्ट हो जाएगी, एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। तो सिंपल काम फ्लेवोनोइड्स का ये होता है, इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ये होता है। अब एग्जांपल के तौर पे कौन कौन से फ्लेवोनोइड्स ऐसे हैं जो कि डायबिटिक की condition में यूज होते हैं। पहला आता है क्या, एपिजेनिन। ये बेसिकली पाया जाता है ऑरेंज, टी, ओनियंस, गार्लिक्स और जितने भी आपके फाइबरी डाइट्स हैं जैसे आम हो गया, अमरूद हो गया, इन सब के अंदर पाया जाता है। अब इनका काम क्या होता है, ये प्रोटेक्शन देते हैं जो बीटा सेल डैमेज से, जो आपकी बीटा सेल डैमेज हो जाती है, ठीक है, जो आपकी पेंक्रियाज की बीटा सेल डैमेज होती है जिसकी वजह से आपको Diabetes होता है, उसको प्रोटेक्शन देती है। तो अगर आप एपिजेनिन, इसका मतलब क्या है, जितने भी सिट्रस फ्रूट है, टी है, ओनियंस है, इन सबका अगर आप अच्छे से यूज कर रहे हैं तो जो आपकी बीटा सेल है वो डैमेज नहीं होगी, और जब आपकी बीटा सेल डैमेज नहीं होगी तो आपको डायबिटिक condition नहीं होगी। उसके बाद आता है यूपेटिलिन, ठीक है, ये जहां आर्टेमिसिया एनुआ में पाया जाता है। आपने इसको फार्माकोग्नोसी, मैंने आपको फार्माकोग्नोसी सेकंड में इसके बारे में डिटेल बताया था कैसे इसका एक्सट्रैक्शन करते हैं, इसका यूज क्या होता है, ठीक है ना। ये क्या करता है कि बीटा सेल का जो फंक्शन होता है वो बढ़ा देता है, इनहेंस कर देता है। अब जैसे ही बीटा सेल का जो फंक्शन होता है इनहेंस होगा तो तुरंत इंसुलिन का जो सिक्रेशन है वो भी बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से जो इंसुलिन का कंसंट्रेशन, जो इंसुलिन का अमाउंट है आपकी बॉडी के अंदर वो बढ़ जाएगा और आप डायबिटिक की condition से उभर आएंगे। उसके बाद आता है आपका क्या, बैकलिन एंड टेंजेरिटिन। ये क्या करता है, स्टिमुलेशन ऑफ ग्लूकोज अपटेक। मैंने अभी आपको जस्ट बताया ग्लूकोज अपटेक का मतलब, और ये आपको कहाँ पाया जाता है, चॉकलेट में, सिट्रस फ्रूट में, वाइन में, टी में। वाइन ऐसी नहीं कि जो ज़्यादा वाइन में, बस अमाउंटेबल वाइन जो होती है उसको अगर आप इंटेक करेंगे तो इससे आप निजात पाते रहेंगे। उसके बाद आता है सेकंड, जो हमारी nutraceuticals के कैटेगरी में आता है सेकंड पार्ट, जिसमें बोलते हैं ओमेगा थ्री फैटी एसिड, या हम बोले कि सेकंड हमारी nutraceuticals जो कि Diabetes के condition में यूज की जाती है या उससे प्रिवेंट करती है, किससे, डायबिटिक condition से। ये क्या करते हैं, जो ओमेगा थ्री फैटी एसिड होते हैं ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए, इंसुलिन के लिए रिक्वायरमेंट होते हैं। तो ये क्या करते हैं, रिड्यूस कर देते हैं ग्लूकोज के टॉलरेंस। अब टॉलरेंस का सिंपल सा मतलब हम समझे कि जैसे हमारी बॉडी इतने डोज के साथ टॉलरेट करके, इसका मतलब जैसे आप पैरासीटामॉल 500 सौ खा रहे हैं, आपको बुखार है, ठीक है ना, तो आप सात दिन तक आपने 500 सौ की खाए, लेकिन आठवें दिन जैसे ही आप 500 सौ की ड्रग ले रहे हैं पैरासीटामॉल की, तो आपका जो बुखार है वो उतर नहीं रहा। इसका मतलब क्या है कि आपको डोज बढ़ानी पड़ेगी। तो इसका मतलब क्या है कि 500 सौ पैरासीटामॉल के साथ जो आपकी बॉडी है वो टॉलरेट कर गई, मतलब टॉलरेंस कर गई, तो इसी को बोलते हैं टॉलरेंस। तो वही होता है इसमें कि रिड्यूस ग्लूकोज टॉलरेंस, मतलब जो पेशेंट का जो ग्लूकोज का टॉलरेंस लेवल है उसको क्या करता है, घटा देता है। और क्या करता है, ओमेगा थ्री जो फैटी एसिड होता है ये इंसुलिन के से मतलब सिंथेसिस के लिए रिक्वायर्ड होता है, मतलब जो इंसुलिन होता है ये ओमेगा थ्री फैटी एसिड के लिए रिक्वायर्ड होता है कि इसकी बॉडी के अंदर सिंथेसिस हो जाए, और जैसे ही सिंथेसिस हो जाएगी ग्लूकोज का और बॉडी का जो हमारे टॉलरेंस होता है वो बढ़ घट जाएगा और आपका जो डायबिटिक condition मतलब एलिवेटेड ब्लड शुगर लेवल है वो घट जाएगा, अपने लेवल पर आ जाएगा। अब बात आती है कि जो हमारे ये ओमेगा थ्री फैटी एसिड है ये आपको मिलेंगे कहाँ से। वैसे तो बेसिकली आप जितने भी प्रोटीन के पाउडर इंटेक करते हैं, जितने भी प्रोटीन के पाउडर आप दूध में मिलाकर पीते हैं, उन सभी में omega three fatty acid, D H A, ये सब मतलब डेक्साहेक्सानोइक एसिड, ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। लेकिन अगर आपको नेचुरल सोर्स से लेना हो तो आपको कहाँ से मिलेगा ये आपका ओमेगा थ्री फैटी एसिड। तो सबसे पहला आता है क्या, बेरीज, ठीक है ना। बेरीज जो आप बेर वगैरह खाते हैं, स्ट्रॉबेरी नहीं, बेरीज जो आप मतलब सिंपल जो आप इस समय जैसे महाशिवरात्रि आई तो जो बेर आप खाते हैं, ठीक है ना, उसमें जो पाया जाता है अल्फा लिनोलेनिक एसिड पाया जाता है, ठीक है ना। और मैंने अभी आपको जस्ट बताया कि अल्फा लिनोलेनिक एसिड का क्या होता है कि जो आपके बीटा सेल होते हैं वो क्या करता है, उसको डैमेजिंग से रोकता है। उसके बाद फिश एंड फिश ऑयल होता है, इसके अंदर क्या होता है, इकोसेपेंटानोइक एसिड पाया जाता है, ठीक है, जैसे डीएचए हो गया, डेक्साहेक्सानोइक एसिड हो गया, इससे मिलता है, ठीक है ना। तो एपिजेनिन इसके अंदर हो गया। वॉलनट्स एंड नेवी बीन्स के पास क्या पाया जाता है, अल्फा लिनोलेनिक एसिड पाया जाता है, जो क्या करता है आपकी बॉडी को सुरक्षा प्रदान करता है, आपके पैंक्रियाटिक सेल को स्टिमुलेट करता है और ग्लूकोज के अपटेक लेवल को क्या कर जाता है वो बढ़ा दे घटा देता है और आपका जो डायबिटिक condition होती है वो सिंपली ट्रीट हो जाती है, ठीक है ना। उसके बाद जो थर्ड आपका आता है लिपोइक एसिड, ठीक है ना। लिपोइक एसिड क्या काम करता है, एज ए एंटीऑक्सीडेंट यूज किया जाता है और डायबिटिक न्यूरोपैथी से हमको क्या कहता है, आराम देता है। अब बात आती है कि एंटीऑक्सीडेंट कैसे काम करते हैं। तो जो एंटीऑक्सीडेंट अगर जैसे ही आप इंटेक करते हैं आपकी बॉडी के अंदर जैसे ही एंटीऑक्सीडेंट बनते हैं ये फ्री रेडिकल्स बनाने लगते हैं और जैसे ही ये फ्री रेडिकल्स बना ले लेंगे तो क्या करेंगे, जो आपके बॉडी के अंदर एक्सेस ग्लूकोज है, आपके ब्लड के अंदर जो एक्सेस ग्लूकोज है उसको क्या करेंगे, खाना स्टार्ट कर देंगे। मतलब कहने का क्या है, उसको हजम कर लेंगे। जैसे आप खाना खाते खाना को खत्म करते हैं, उसी प्रकार से जो फ्री रेडिकल्स होंगे वो ग्लूकोज के लेवल को जो आपके ब्लड के अंदर है उसको खाना स्टार्ट कर देंगे और अपने अंदर समाहित कर लेंगे, तो आपके ब्लड के अंदर से जो ग्लूकोज का लेवल है वो घट जाएगा, तो आपका जो डायबिटिक condition है मतलब एलिवेटेड ब्लड शुगर लेवल था वो न्यूट्रल हो जाएगा और आप क्या हो जाएंगे, डायबिटिक से क्योर हो जाएंगे, मतलब प्रिवेंट हो जाएंगे, ठीक है ना। ये इसका काम ये होता है, ठीक है। अब ये कहाँ कहाँ पे मिलता है, मतलब ये सारी चीज़ें कहाँ कहाँ पे मिलेगी, तो फाउंड इन the टोरिक्रियम पोलियम में मिलेगा, सिनेमन मतलब दालचीनी में मिलेगा एंड बिटर मेलन के अंदर मिलेगा। और एक चीज़ इसकी एक और खासियत है कि जिनका वेट ज़्यादा होता है, अगर वो सिनेमन का पाउडर अगर सुबह के टाइम में गर्म पानी के साथ खाते हैं या पीते हैं, उसमें मिला करके पीते हैं, तो जो उनका वेट होता है वो भी बहुत तेज़ी से रिड्यूस होता है। इसका मतलब क्या है कि वेट रिडक्शन के लिए भी ये, वेट लॉसिंग के लिए भी ये काम आते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक आता है Cardiovascular Disorder. देखिए हमने पिछली फार्माकोलॉजी में बहुत सारी सीवीज की डिजीज पढ़ी, सी एच एफ पढ़ी, ठीक है ना, एथेरोस्क्लेरोसिस देखा हमने, हाइपरलिपिडीमिया देखा, ठीक है, हाइपरटेंशन देखा, ये सारी चीज़ें देखी। तो उन सब चीज़ों को हम लाकर यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं। तो अगर हम यूँ कहें कि जो हमारी Cardiovascular Disorder के अंतर्गत आने वाली डिजीज जैसे कोरोनरी हार्ट डिजीज हो गई, एथेरोस्क्लेरोसिस हो गई, मायोकार्डियल इन्फेक्शन हो गया, इस्कीमिया हो गया, हाइपरटेंशन हो गया, कार्डियक हार्ट फेलियर हो गया, हाइपरलिपिडीमिया हो गया, ठीक है ना, स्ट्रोक हो गया, कार्डियक अरेस्ट हो गया, कार्डियक हार्ट फेलियर हो गया, ठीक है, ये सब हमारे क्या होते हैं Cardiovascular Disorder के अंतर्गत में आती है। अब इसके लिए हम कौन कौन से ऐसे nutraceuticals यूज करें कि हमको ये डिजीज ना हो पाए। इसका मतलब क्या है कि जैसे हम बोलते हैं prevention is better than cure, इसका मतलब क्या है कि इलाज से बचाव अच्छा है। तो बचाव आप कैसे करेंगे, by the use of the nutraceuticals, ठीक है ना। तो these are some example in common disorder of the heart, मतलब ये जो हमारे मैंने आपको एग्जांपल दिया ये आपको कहीं बुक में नहीं मिलेगा, मैंने अपनी तरफ से इसको ऐड किया हुआ है। ये कुछ एग्जाम्पल है Cardiovascular Disorder के जो कि आमतौर पर इस समय देखा जा रहा है। तो अगर हम इसके इटियोलॉजी के बारे में बात करें तो लगभग सत्रह दशमलव लगभग अट्ठारह मिलियन पीपल दो हज़ार उन्नीस में Cardiovascular Disorder या डिजीज के वजह से मरे हैं। इसका मतलब क्या है, वो डेथ हो गए हैं। According to the various research, मतलब कई सारे रिसर्च स्टूडेंट के आधार पे जो nutraceuticals होते हैं ये प्रूव्ड हो गया है कि जो nutraceuticals होते हैं वो Cardiovascular Disorder होते हैं उससे आपको प्रिवेंट करते हैं। इसका मतलब क्या, उसके जो होने के चांसेस आपके बॉडी के अंदर होते हैं उसको कम कर देते हैं। तो अगर आप शुरू से लेकर nutraceuticals यूज कर रहे हैं, मतलब कहने का क्या है, शुरू से ही सजग हो जा रहे हैं, उसके प्रति सचेत हो जा रहे हैं, तो आपको आगे चलकर हार्ट अटैक की प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी, नहीं होगी। अब कैसे नहीं होगी, देखिए ज़्यादा मसालेदार चीज़ मत खाइए, ज़्यादा तेलीय चीज़ मत खाइए, हरी सब्जी का ज़्यादा उपयोग कीजिए। यही सब इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ, शुरू से लेकर और अंत तक मैं आपको यही चीज़ बताता रहूँगा, ठीक है ना। These include flavonoids, मैंने आपको शुरुआत में बताया फ्लेवोनॉइड्स क्या होते हैं, ठीक है। सेकेंडरी प्लांट मेटाबोलाइट्स होते हैं of the black and green tea, मतलब जो आपके ब्लैक और ग्रीन टी होता है, ब्लैक टी तो आप जानते होंगे, ग्रीन टी भी आती है, आप इसको भी जानते होंगे। सोया प्रोटीन मतलब जो सोयाबीन के अंदर प्रोटीन लगभग बयालीस परसेंट प्रोटीन पाई जाती है सोयाबीन के अंदर। Essential fatty acid, lignans, melatonin, lutein and carnitine, ये सब हमारे क्या होते हैं कि जो हमारे Cardiovascular disease होती है उससे हमको प्रिवेंट करते हैं। तो ये हमारे एक्टिजन nutraceuticals काम करते हैं।
अब बात आती है कि कौन-कौन से ऐसे nutraceuticals हैं जो कि प्रिवेंट करते हैं किसको, CVD मतलब Cardiovascular disease को, या हम यूँ कहें कि हम कौन-कौन से ऐसे nutraceuticals हैं जिनको इंटेक करते रहे लॉन्ग टाइम के लिए, और हम किसके लिए इंटेक करेंगे कि हमको कोई भी कार्डियक अरेस्ट ना आ पाए, हाइपरटेंशन ना हो, CHF ना हो, हमको एथेरोस्क्लेरोसिस ना हो, कोरोनरी हार्ट डिजीज ना हो, मायोकार्डियल इन्फेक्शन ना हो, इस्केमिया ना हो, या कोई भी कार्डियक वेस्कुलर डिसऑर्डर ना हो, तो हमको इन सारे nutraceuticals का यूज करते रहना चाहिए। तो सबसे पहले बात आती है कि किसका, सबसे बात पहले आती है कि ऐसे फ्रूट का यूज कीजिए जो कि डाइटेबल हो। इसका मतलब से काजू हो गया, बादाम हो गया, किशमिश हो गया, छुहारा हो गया, इन सब का आप यूज कीजिए। And vegetables have been reported to be effective in prevention against the cardiovascular disorder. मतलब ये सारी चीज़ें रिपोर्ट की गई, मतलब काजू, बादाम, करी, छुहारा, किशमिश, ये सारी चीज़ें हो गई, जो वेजिटेबल्स हो गई, ये क्या है प्रूव्ड हो चुकी है, रिपोर्टेड कर चुका गया है कि ये जो आपकी Cardiovascular disease से आपको क्या करता है, प्रिवेंट करता है। मतलब ये कार्डियोवैस्कुलर जो भी डिजीज है उसको आने नहीं देगा आपकी बॉडी के अंदर। दे कंटेन एंटीऑक्सीडेंट, इनके अंदर एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि फ्री रेडिकल्स बनाते हैं आपके बॉडी के अंदर। डाइटरी फाइबर जो कि मैं आपको ऑलरेडी शुरुआत से बता रहा हूँ, vitamin, minerals, omega three fatty acid, ये सारी, क्योंकि आपने सुना होगा कि अगर एक बार किसी को Diabetes हो गया तो धीरे धीरे उसके अंदर बहुत सारी बीमारियां बनती चली जाएंगी। तो एक समय ऐसा आता है कि आप लोग ये सुनते होंगे कि जो, अ, ग्लिजिपाइड वगैरह का यूज करते हैं ब्लड शुगर को कम करने के लिए, एक से दस से बारह साल के बाद उनको हार्ट अटैक इवेंचुअली आ जाता है अस्सी परसेंट लोगों को। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर ओमेगा थ्री फैटी एसिड यहाँ पे इंक्लूड किया हुआ है। अब बात आती है कि हमारे nutraceuticals कौन कौन से हैं जिसको हमको इंटेक करना चाहिए। पहला आता है करक्यूमिन। देखिए करक्यूमिन आपको मतलब क्या होता है, करक्यूमा लोंगा, इसका मतलब हल्दी, मतलब जो हल्दी के अंदर बायो एक्टिव केमिकल कंस्टिट्यूएंट है उसको आपको इंटेक, इसका मतलब क्या है कि आपको हल्दी का प्रॉपर यूज करना होगा अपनी डेली लाइफ में। जैसे आप दाल खाते हैं, चावल सॉरी दाल खाते हैं, सब्जी खाते हैं, हर एक चीज़ में आपको हल्दी का उपयोग या दूध में हल्दी डालकर पीने से जो आपकी Cancer होने की संभावना है, जो CVD की डिजीज है या कोई भी किसी भी प्रकार की डिजीज है वो आपको इजीली नहीं हो पाएगी। तो इसके अंदर कौन-कौन सी थेराप्यूटिक एक्टिविटी पाई जाती है। सबसे पहले बात होती है एंटी इंफ्लेमेटरी। इसका मतलब क्या है, जो इन्फ्लेमेशन जैसे रेडनेस, स्वेलिंग वगैरह नहीं होती है। एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कि फ्री रेडिकल्स बनाते हैं। एंटी कोलिनर्जिक होते हैं, मतलब जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम की वजह से होने वाली डिजीज जैसे माइक माइड्राइटिस वगैरह होता है तो वो भी ट्रीटमेंट हो जाता है। एंटी कार्सिनोजेनेसिटिक होते हैं, मतलब Cancer के जो मतलब जो Cancer होने वाला उसको भी क्या कहते हैं प्रिवेंट कर देते हैं ना। हाइपर कोलेस्ट्रोमिक मतलब जो कोलेस्ट्रॉल का जो लेवल होता है आपके बॉडी के अंदर उसको भी क्या कहते हैं घटा देते हैं। तो करक्यूमिन आपके लिए बहुत ही अच्छी चीज है, आपको इसको डेली के पर डे, पर डे लाइफ में लेनी चाहिए। अब आता है CVD डिजीज में, मतलब जो आपके Cardiovascular disease में उसमें क्या काम करता है करक्यूमिन। ये सिंपल क्या करता है, सीरम लिपिड परऑक्सीडेज को क्या करता है रिड्यूस कर देता है और हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन के लेवल को बढ़ाता है और लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन के लेवल को घटाता है।
अब ये क्या होते हैं, ये ऑलरेडी हम फार्माकोलॉजी सेकंड में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपको इसके विषय में ज़्यादा डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप जाकर हमारा एंटी हाइपरलिपिडेमिक का वीडियो देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि एचडीएल का लेवल बढ़ने से और एलडीएल का लेवल घटने से क्या बॉडी के ऊपर इफेक्ट होता है, ठीक है ना। Protection against PUFA and alcohol induced hyperlipidemia में ये भी हमारी क्या है, हमारी CVD है, मतलब Cardiovascular disease है, जिसको हमसे किससे करक्यूमिन से हमको क्या मिलता है, प्रोटेक्शन मिलता है। उसके बाद आता है फ्लेवोनॉइड्स। मैंने आपको शुरुआत से बताया फ्लेवोनॉइड्स एक ऐसा एग्जाम्पल है जो कि आप हर डिजीज में यूज कर सकते हैं, ठीक है। Mostly found in the black grapes, मतलब जो काले अंगूर होते हैं, रेड वाइन, प्याज, ओनियन, चेरी ईटीसी में फ्लेवोनाइड पाया जाता है। उसका जो मेन एक्टिव बायोकेमिकल कंस्टिट्यूएंट होता है वो एपिजेनिन, जिंका, हिस्पिरिडिन। हिस्पिरिडिन का तो सबसे ज़्यादा यूज इसमें आयुर्वेद में किया जा रहा है, जो भी आपके हाइपरटेंशन का जो बीमारी हो रही है उसको ट्रीट करने के लिए। अब ये क्या करते हैं, मतलब जो हिस्पिरिडिन है, एपिजेनिन है, जिंका है, ये काम क्या करते हैं, ये सिंपली क्या करते हैं, ये एसीई इनहिबिटर होते हैं, एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर होते हैं। और जानते हैं कि आप एंजियोटेंसिन एंजाइम जैसे ही आपके बॉडी के अंदर एलिवेट एलिवेट होता है, आपका ब्लड प्रेशर जो होता है वो बढ़ जाता है, मतलब ब्लड के अंदर लगने वाला जो प्रेशर होता है वो बढ़ जाता है और आपको हाई बीपी की प्रॉब्लम हो जाती है। तो जैसे ही एसीई को इनहिबिट करेगा तो आपके जो ब्लड प्रेशर एलिवेटेड होगा उसको क्या कर देगा, वो डाउन कर देगा, ठीक है। इसका मतलब क्या करेगा, न्यूट्रल कर देगा। इनहिबिट कॉक्स एंजाइम, आप कॉक्स एंजाइम को सिंपल से समझ सकते हैं कि कॉक्स एंजाइम की वजह से क्या होता है, आपका इन्फ्लामेशन और आपका जो प्लेटलेट होते हैं वो एग्रीवेट होते हैं। तो जैसे ही कॉक्स एंजाइम आपका इनहिबिट हो जाएगा, जैसे कि एस्पायरिन करता है, तो आपका जो प्लेटलेट होगा एग्रीगेट होने वाला होता है वो प्रिवेंट हो जाएगा। अब बात आती है कि प्लेटलेट एग्रीवेशन से आपको लाभ, मतलब कैसे ये सीवीएस कॉज करता है। तो जैसे आपकी आर्टरीज है, आर्टरीज के अंदर प्लेटलेट पाया जाएगा, अगर वो एग्रीगेट हो जाएंगे तो क्या एक गांठ बना देंगे। अब जब वो एक गांठ बना देंगे तो वहां पे ब्लड के फ्लो को क्या करेंगे, डिस्टर्ब करेंगे, जिसकी वजह से आपको डिफरेंट टाइप की CVD की डिजीज हो सकती है। एंड इनहिबिट लिपिड पर ऑक्सीडेशन, और लिपिड का जो पर ऑक्सीडेशन होता है उसको भी क्या करते हैं, सिंपली इनहिबिट कर देते हैं। उसके बाद थर्ड नंबर जो आता है आपका गार्लिक। गार्लिक का मतलब लहसुन होता है, जिसके अंदर जो बेसिक कंस्टिट्यूएंट मतलब बायो एक्टिव केमिकल कंस्टिट्यूएंट होता है वो होता है एलिन, ठीक है ना। और जो इसका इफेक्टिव होता है, मतलब जो आपकी बॉडी के ऊपर इफेक्ट करता है, इससे प्राप्त होता है, उसका नाम होता है एलिसिन, जो कि यूजफुल होता है वेरियस Cardiovascular disease के लिए। इसका मतलब हम कहें कि जो गार्लिक मतलब जो लहसुन होता है, ठीक है ना, लहसुन का अगर आप यूज करते हैं तो डिफरेंट टाइप का जो CVD की डिजीज होती है उससे आपको यूजफुल होगा, उससे आपको प्रिवेंट करेगा। अब आते हैं अदर्स के अंदर। अदर्स के जैसे ग्रीन टी हो गया, तो मैंने आपको शुरुआत में बताया ग्रीन टी क्या करता है कि जो आपका कोलेस्ट्रॉल का लेवल होता है वो उसको घटा देता है। नट्स होते हैं, जो नट्स तो बहुत ही अच्छे होते हैं आपके हेल्थ के लिए। जितने भी आपके जो पेशेंट होते हैं CVD के, उनको जो डॉक्टर होते हैं वो स्पेशली नट्स कहते ही हैं कि आपको इसको जरूर से जरूर इंटेक करना चाहिए। वो क्या करते हैं, जो एलडीएल का लेवल होता है उसको घटा देते हैं। Omega three fatty acid, soy proteins, ये क्या करते हैं, प्रिवेंट करते हैं मायोकार्डियल इन्फेक्शन को, ठीक है। सोए प्रोटीन ये प्रोटीन आपको प्रोवाइड करते हैं, जिसकी वजह से आपकी बॉडी के अंदर एंटीऑक्सीडेंट के फ्री रेडिकल्स बनते हैं और क्या करते हैं, आपको डिजीज से छुटकारा देते हैं। ये हो गई आपकी दूसरी नंबर की डिजीज। अब आती है थर्ड, जिसका नाम क्या है, Cancer, जो कि वर्ल्ड वाइड अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा फैलने वाली बीमारियों में से एक है और इसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा मौतें भी हो रही हैं पूरे वर्ल्ड वाइड में, ठीक है ना। आइए बात करते हैं इसके ऊपर, ठीक है। तो cancer has emerge as a major public health problem in developing countries, चाहे वो डेवलप्ड हो चाहे वो डेवलपिंग हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, हर जगह Cancer उपलब्ध है। इसका मतलब क्या है, जो Cancer की बीमारी है, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो रूस हो, चाहे वो नाटो के कोई यूरोपीय संघीय हो, चाहे भारत हो, चाहे श्रीलंका हो, चाहे साउथ अफ्रीका हो, हर जगह Cancer है और सभी को Cancer, मतलब हर एक गांव में एक ना दो पेशेंट आपको ये देखने को मिल जाएगा कि इनको Cancer है। Near about 15 million new cancer के पेशेंट है वो 2020 में रिपोर्ट किए गए। मतलब अगर एक साल के बारे में बात करें, मतलब 2020 के बारे में बात करें, तो जो 15 मिलियन, वो भी नए Cancer, पुराने की तो बात छोड़ दीजिए, नए Cancer के पेशेंट आए, तो इसका मतलब समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा ये अपने पैर पसार रहा है। इसीलिए हमको अपने डेली लाइफ में चेंजेस लाने होंगे, हमको nutraceuticals यूज करने होंगे, जिससे कि हमको Cancer से प्रिवेंशन मिल सके। तो उसी के बारे में बात करते हैं कि कैसे कौन-कौन से nutraceuticals का हम यूज करके Cancer को प्रिवेंट कर सकते हैं। ये देखिए आपके डेली लाइफ के लिए भी बहुत ज़्यादा जरूरी होने वाला है, इसलिए इसको बहुत ही अच्छे तरीके से आप ध्यान में लगा करके बुद्धि में बैठा लीजिएगा। अब पहले बात आती है कि जो nutraceuticals होते हैं कैसे Cancer को कैसे प्रिवेंट करते हैं, ये भी तो हमको जानना पड़ेगा, तभी तो हम जान पाएंगे कि Cancer को प्रिवेंट किया कि नहीं किया। तो सबसे पहले बात होती है इसका जो मॉलिक्यूलर टारगेट होता है या एक्शन होता है क्या होता है। ये क्या करता है, जीन एक्सप्रेशन को रेगुलेट करता है। अब जैसे आप जानते हैं कि जो Cancer की थेरेपी की जाती है वो जीन एक्सप्रेशन से की जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो मतलब कैंसरियस सेल होते हैं वो डेड हो जाते हैं और आपकी बाकी की जो जीन होती है वो बची रहती है। Protection against lipid peroxidant, lipid peroxidant से मतलब प्रोटेक्शन देते हैं। और लिपिड परऑक्सीडेंट क्या करते हैं, जो Cancer के जो सेल्स होते हैं उनको बढ़ावा देते हैं। Increase production of the natural killer, मतलब आपके बॉडी के अंदर जो नेचुरल किलर है लाइक ए ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर जैसे टीएनएफ फैक्टर हो गए, इनको क्या कहते हैं, इनके प्रोडक्शन को बढ़ा देते हैं। और जैसे ही इनके प्रोडक्शन को बढ़ाएंगे आपके बॉडी के अंदर कोई भी प्रकार का, चाहे वो बैक्टीरिया होगा, चाहे वायरस होगा, चाहे फंगी होगा, कुछ भी होगा, चाहे प्रोटोजोआ होगा, कुछ भी होगा, उसको क्या कर देंगे, वो किल कर देंगे। इसलिए बोलते हैं इसको नेचुरल किलर। मतलब आपकी बॉडी के अंदर एक जैसे इम्यून सिस्टम काम करता है बैक्टीरिया को मारने का, उसी प्रकार से जो हमारे ये नेचुरल किलर होते हैं जिसको बोलते हैं ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर होते हैं, ये क्या करते हैं, जो आपके Cancer के जो सेल होते हैं उनको मार देते हैं, मतलब खत्म कर देते हैं। तो इसका सिंपल मैकेनिज्म ऑफ एक्शन यही होता है।
बताती है कि कौन कौन से ऐसे nutraceuticals हैं जो कि यूज करते हैं कि हमको जो Cancer है उससे प्रिवेंट हो सके या उससे हमें बचा हो सके। तो पहले आता है लाइकोपिन। लाइकोपिन आपको कहाँ मिलता है? टमाटर के अंदर मिलता है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा टमाटर का उपयोग कीजिए। Lycopene contain vegetable and fruit exert anti cancer properties, मतलब जो हमारे लाइकोपिन जितने भी पदार्थ में पाए जाते हैं, जैसे बेसिकली ये हमारा टमाटर में सबसे ज़्यादा अधिक अमाउंट में पाया जाता है। तो लाइकोपिन का अगर आप यूज करते हैं तो जो Cancer होने के जो चांसेस है आपकी बॉडी के अंदर वो काफ़ी हद तक खत्म हो जाएंगे। इसलिए आज से टमाटर आप लोग खाना स्टार्ट कर दीजिए। उसके बाद आता है पॉलीफिनॉल्स। अब पॉलीफिनॉल्स क्या होते हैं? इसे फाउंड इन the cereals, मतलब जो अनाज होते हैं वहां पे पाए जाते हैं। टी मतलब चाय, कॉफी, कोका ईटीसी में पाए जाते हैं, जैसे कोकोनट ऑयल होता है, ठीक है, इन सब के अंदर हमारे पॉलीफिनॉल्स पाए जाते हैं जो क्या करते हैं, inhibit the initiation of carcinogen, मतलब जो कार्सिनोजन का इनिशिएशन मतलब प्रारंभिक दौर होता है आपकी बॉडी के अंदर अटैक करने का, उसको ही इनहिबिट कर देते हैं। और क्या करते हैं, suppress the progression of the cancer, और जितने भी Cancer के प्रोग्रेशन होते हैं उसको सप्रेस कर देते हैं, जिसकी वजह से आपकी बॉडी जो होती है वो प्रिवेंट हो जाती है किससे, फ्रॉम the Cancer. उसके बाद नेक्स्ट आता है सी, इसका मतलब जो सी nutraceuticals है वो क्या है, एपिगैलोकैटेचिन थ्री गैलेट, ठीक है ना। ये क्या होता है, सबसे इस समय अगर आप अमेरिका का नया आर्टिकल देखेंगे तो इसके बारे में आपको जिक्र जरूर मिलेगा। ये हमको बेसिकली कहाँ पे मिलता है, ग्रीन टी में मिलता है। And have anti tumour activity, इसके अंदर एंटी ट्यूमर एक्टिविटी और Cancer प्रिवेंटिव प्रॉपर्टीज भी पाई जाती है। तो अगर आप इसको लेना चाहें तो आप ग्रीन टी का यूज कीजिए, और सुबह क्या करें, जो आप दूध वाली चाय पीते हैं उसकी जगह आप ग्रीन टी का यूज कीजिए। फिलहाल अच्छी नहीं लगेगी लेकिन आपके सेहत के लिए ओबिसिटी नहीं होगी। दूसरी बात, आपको Cancer नहीं होगा, Diabetes वगैरह के खतरा भी आपसे ग्रीन टी से दूर ही रहेगा, ठीक है ना। अब नेक्स्ट आता है विटामिन एंड द मिनरल, जैसे विटामिन ए हो गया, सी हो गया, ठीक है ना, ई हो गया। इन सब में जो रिचेस्ट सोर्स है जैसे गाजर हो गया, सिट्रस फ्रूट हो गया, ए हो गया, जैसे मिल्क वगैरह हो गया, ठीक है, एंड मिनरल्स लाइक सेलेनियम हो गया, सेलेनियम हो गया, इन सबका अगर आप यूज करते हैं अपने डेली लाइफ में तो ये क्या करते हैं, ये अगेंस्ट किसके, Cancer के अगेंस्ट इफेक्टिव होते हैं। फ्लेवोनाइड्स Cancer के प्रति भी एक्टिव होता है, मैंने आपको Diabetes में भी बताया, मैंने आपको CVD में भी बताया, अब इसमें भी क्या है, ये एक्टिव है। सिट्रस फ्रूट जैसे आपके ऑरेंज हो गए, नींबू हो गए, ये सब क्या करते हैं, protect against cancer by act as antioxidant, मतलब एंटीऑक्सीडेंट बनाते हैं, जिसकी वजह से जो आपके Cancer होने के जो चांसेस होते हैं वो उसको आपसे प्रोटेक्शन मिलती है। एग्जाम्पल के तौर पर आपका सोया हो गया, करक्यूमिन हो गया, टी हो गया, ये क्या होता है आपके कीमो प्रिवेंटिव प्रॉपर्टी जिसके अंतर्गत पाई जाती है। उसके बाद आते हैं सपोनिन्स आते हैं, ये भी आपके प्लांट सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स होते हैं, जैसे टोमेटो, पटेटोज, अल्फा अल्फा जो कि हमारा नेक्स्ट टॉपिक होने वाला है। अल्फा अल्फा जो स्टूडियो ऑफ द फॉलोइंग हर जैसे हेल्थ फूड में अल्फा अल्फा, चिकोरी, जिंजर, ठीक है, ये सब पढ़ेंगे तो उसमें हमारा जो अल्फा अल्फा है वो पहली ड्रग होने वाली है, ठीक है। ये क्या होते हैं, anti mutagenic activity and anti tumour activity इनके अंदर पाई जाती है। तो ये क्या करते हैं, आपको जो Cancer होता है उससे आपको प्रिवेंट करते हैं। तो यहाँ पर आपका जो Cancer का टॉपिक होता है एंड। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो क्या है, Irritable Bowel Syndrome.
आपने पैथोफिजियोलॉजी में Irritable Bowel Syndrome के बारे में पढ़ा होगा। ये सिंपली दो चीज़ों का होता है, क्या कॉम्बिनेशन या अलग अलग चीज़। हम सिंपल से बोल सकते हैं कि अगर इनमें से अगर आपको कोई भी चीज़ है तो आप Irritable Bowel Syndrome से ग्रसित होंगे। एक होता है अल्सरेटिव कोलाइटिस, इसका मतलब क्या है अल्सर, सिंपल भाषा में peptic ulcer and Crohn's disease are together known as IBD, मतलब Irritable Bowel Syndrome के नाम से जाना जाता है। मतलब क्रोन्स डिजीज को अल्सरेटिव कोलाइटिस दोनों को मिलाकर के Irritable Bowel Syndrome बनाता है। अब इसके बारे में बात आती है कि ऐसे कौन से nutraceuticals है जिसका हम यूज करें कि जो हमारी IBD की प्रॉब्लम है, मतलब Irritable Bowel Disease है या Irritable Bowel Syndrome है, उससे हमको निजात मिले या हमको ना हो। तो सबसे पहले आता है कि आपका अमाइनो सैलिसिलिक एसिड। ये बेसिकली आपको मिलेगा कहाँ, ये आपको हरी सब्जियों में मिलेगा, दही वगैरह में मिलेगा, ठीक है, मॉडिफाइड फूड में मिलेगा। तो ये हमारे जो होते हैं अमाइनो सैलिसिलिक एसिड वहाँ पे आपको मिलेगा। ये हाईली इफेक्टिव होते हैं किसमें, मैनेजमेंट के, अल्सर के मैनेजमेंट में, but no effect in Crohn's disease, लेकिन क्रोन डिजीज के ऊपर इसका कोई इफेक्ट नहीं होता है। ये इसका काम कैसे करते हैं, मतलब आपकी बॉडी के अंदर इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होता है, ये सिंपली क्या कहते हैं, इनहिबिट प्रो इन्फ्लेमेटरी साइटोकाइनिन। आप साइटोकाइनिन फार्माकोलॉजी में पढ़ा होगा, जिसमें आपने टीएनएफ फैक्टर मतलब ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर आपने पढ़ा होगा, उसको क्या कहते हैं, इनहिबिट कर देते हैं। और जब इसको इनहिबिट कर देंगे तो जहाँ पे इन्फ्लामेशन होता है वो जो GIT का इन्फ्लामेशन होता है उसको प्रिवेंट कर देंगे। और जब GIT का आपका या जी मतलब गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल म्यूकोसा का इन्फ्लामेशन, वहाँ की रेडनेस, वहाँ का इन्फ्लामेशन खत्म हो जाएगा, तो आपको वहाँ पे जो अल्सराइसिस है या अल्सरेटिव कोलाइटिस है वहाँ से आपको आराम मिल जाएगा। और वहाँ पे हमारा जो एचसीएल होगा जाकर लग नहीं पाएगा, जब घाव भर जाएगा तो वहाँ पे लगेगा नहीं, तो आपको वहाँ पे किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद आता है एलोवेरा जेल। देखिए आज भी हमारे गांव में ये कहा जाता है कि जो एलोवेरा का यूज करते हैं उनको गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम नहीं होती है या अल्सर की प्रॉब्लम नहीं होती है। तो इसका जो यूज किया जाता है IBD की प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए जाता है। उसके बाद आता है एंड्रोग्राफिक पेनिकुलाटा, जिसका मतलब कालमेघ। कालमेघ का चूर्ण इतना ज़्यादा अच्छा होता है कि अगर आप उसको इंटेक करेंगे तो जितने जैसे आप पीते हैं अभयारिष्ट पीते हैं, ठीक है ना, पाचन शुद्ध कर दस और एक और क्या आता है पंचमूलारिष्ट आता है, ये सब आता है। इन सबको क्या कहते हैं आप इंटेक करते हैं, आपकी बॉडी जो होती है, जो अंदर आपके गैस बनने की समस्या होती है उसको आपको निजात देने के लिए उससे अच्छा कि कालमेघ का आप यूज करिए अगर आपके यहाँ पे अवेलेबल हो तो। उसके बाद आता है करक्यूमा लोंगा, जो कि हल्दी शुरुआत से पढ़े, curcumin found in the turmeric, ठीक है ना, प्रिवेंट इन्फ्लेम्ड कोलन सेल्स, मतलब जो आपके कोलन होते हैं, जो लार्ज इंटेस्टाइन का जो कोलन पार्ट होता है वहाँ की जो सेल्स होती है जहाँ पे इन्फ्लामेशन हो जाता है, जिसका जैसे आंत में पंक्चर हो जाते हैं, उसको क्या करता है प्रिवेंट करता है। एंड आल्सो इनहिबिट साइटोकाइनिन्स, और साइटोकाइनिन्स को भी इनहिबिट करता है, जिसकी वजह से इन्फ्लामेशन नहीं हो पाता है, एंड ब्लॉक टीएनएफ एक्टिविटी, और ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर को भी ये क्या करता है इनहिबिट कर देता है। अब इसमें जो हमारे नेक्स्ट nutraceuticals है polyphenols, they are immunomodulator and block inflammatory, मतलब ये इम्यून सिस्टम को मॉड्यूलेट करते हैं, इसका मतलब क्या है उसको बढ़ावा देते हैं और जो आपकी इन्फ्लेमेटरी की condition होती है उसको ब्लॉक कर देते हैं। उसके बाद आता है ओमेगा थ्री फैटी एसिड।
Use in the treatment of the colitis, मतलब जो कोलाइटिस होता है, जैसे कोलाइटिस कैसे होता है, जैसे आपका यह हमारे मेम्ब्रेन है, मेम्ब्रेन के ऊपर ये आ गया तो इसका मतलब ये कोलाइटिस, इसी को बोलते हैं कोलाइटिस, तो ये यूज किया जाता है। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट टॉपिक आता है nutraceuticals in various gastrointestinal disease. देखिए ये आपका ऐसा टॉपिक है जिसमें किसी भी पार्टिकुलर डिजीज का नाम आपको दर्शाया नहीं गया है। इसका मतलब क्या है कि इसके जो पेपर में आने के चांसेस आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है, ठीक है ना। इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ये आने की संभावना पूरी कही जा सकती है क्योंकि ये फंसाने वाला क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपको ये जानना है कि जीआई की डिजीज कौन कौन सी है। ये हम जब फार्माकोलॉजी में फर्स्ट यूनिट का जब नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट करेंगे तो आपको आपको बताएंगे कि कौन कौन से, जैसे डायरिया हो गया, कॉन्स्टिपेशन हो गया, गैस्ट्राइटिस हो गया, ठीक है ना, इन सब के लिए हमारा जो होता है GIT डिजीज के अंतर्गत में आती है। तो एक चीज़ आप समझ लीजिए कि GIT की जितनी भी डिजीज होती हैं उसमें जो मॉडिफाइड मतलब प्रोबायोटिक जो फूड होता है, आप प्रोबायोटिक क्या होते हैं, अगर आपने पहला लेक्चर देखा होगा तो आपको तुरंत समझ में आ गया होगा कि प्रोबायोटिक क्या होते हैं। प्रोबायोटिक ऐसे एजेंट होते हैं जिसमें हम किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म का यूज करते हैं कि उसका प्रोडक्शन हो सके। फॉर एग्जाम्पल के तौर पर हम दही है, दही का हम क्या कहते हैं मॉडिफाइड फूड है। उसके बाद हम दूसरे बारे में बात करें तो जैसे चॉकलेट, डेयरी प्रोडक्ट, ये सब हमारे क्या होते हैं प्रोबायोटिक के अंतर्गत में आते हैं, जो कि हाईली इफेक्टिव होते हैं किसके, हमारे स्टमच के ऊपर, जो भी भी हमारी डिजीज है वो डिजीज ना हो सके, ठीक है। तो पहला आता है गैस्ट्राइटिस, मतलब गैस्ट्राइटिस से सिंपल सा आप गैस बनने की जो समस्या होती है। Inflammation of the stomach lining, मतलब जो स्टोमच की लाइनिंग होती है जब उसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, is most common disorder of the stomach occur due to Helicobacter pylori, मतलब एच पाइलोरिया की वजह से होने वाला ये डिसऑर्डर है। अब इसमें कौन कौन से nutraceuticals आप यूज करेंगे, सर्टन प्रोबायोटिक मैंने आपको जस्ट बताया, जैसे दूध, दही, मट्ठा हो गया। Use the treatment of the lactobacillus, जैसे मतलब treatment of the gastritis, example के तौर पर लैक्टोबैसिलस जैसे दही हो गया, लैक्टिक एसिड हो गया, streptococcus are used in gastritis problem. उसके बाद आता है nutraceuticals के अंदर पेप्टिक अल्सर। आप पेप्टिक अल्सर तो आप समझेंगे ही जब आप फार्माकोलॉजी पढ़ेंगे तब। तो पेप्टिक अल्सर में क्या होता है कि जो आपकी वहाँ की लाइनिंग होती है, लाइनिंग डैमेज हो जाती है, जिसकी वजह से वहाँ पर जब आपके बॉडी के अंदर एचसीएल का मतलब आपके पैराइटल से एचसीएल का सिक्रेशन होता है या वेगस नर्व से एचसीएल का सिक्रेशन होता है, तो क्या कहते हैं जो एचसीएल जाकर के वहाँ पर बर्निंग स्टार्ट कर देता है और आपको पेप्टिक अल्सर बहुत ही खतरनाक बीमारी से ग्रसित हो जाते हैं। इसको बोलते हैं म्यूकोसल डैमेज, मतलब म्यूकोसा का डैमेज हो जाना। अब इसमें कौन कौन से यूज होते हैं, एंथोसाइनासाइड मतलब एंथोसाइनोसाइड, ये प्रिवेंट एंड क्योर करते हैं ulcer by stimulating the biosynthesis of the mucopolysaccharide. अब जैसे वहाँ पे म्यूकोपॉलीसेकेराइड तो वहाँ पे एक लेयर बना देगी, जिसकी वजह से जो आपकी म्यूकोसल डैमेज है वहाँ पर एक लेयर बनाने की वजह से जो एचसीएल है वहाँ पे जाकर के अपना इफेक्ट या वहाँ पे जलन नहीं दे पाएगा, तो आपका धीरे धीरे वहाँ पर जो घाव होगा वो भरने लगेगा। उसके बाद ethanolic extract of the celery and bilberry, ये क्या इनके अंदर भी एंटी अल्सर प्रॉपर्टीज पाई जाती है। ये हो गए हमारे कुछ उसके एग्जाम्पल। अब आते हैं करक्यूमिन। करक्यूमिन भी आपका क्या है, एक ऐसी एजेंट है जो कि आप शुरू से लेकर चाहे CVD हो, चाहे हमारा डायबिटिक हो, चाहे Cancer हो, चाहे Irritable Bowel Syndrome हो, हर एक चीज़ में हम करक्यूमिन पढ़ते आए हैं, जो कि हमारा हल्दी में पाया जाता है। ये मल्टी है, मतलब इसके मतलब मान लीजिए कि हर एक चीज़ में यूज किया ही किया जाता है। यूज कार्मिनेटिव मतलब कार्मिनेटिव के तरीके से यूज किया जाता है। And healing the wound of the ulcer, मतलब जो अल्सर के वुंड होते हैं उसको भी क्या कहते हैं, हील कर देते हैं। And common nutraceutical use in the GI disease, मतलब GIT की जो डिजीज होती है उसमें कॉमन nutraceuticals कौन कौन से, जैसे सपोनिन्स हो गया, जैसे कोचिया स्कॉर्पिया हो गया, ये क्या होता है गैस्ट्रो प्रोटेक्टिव होता है। उसके बाद आपका लेजेनिया एम्बिका होता है, एंटी एंटी अल्सर होता है। एंड शिलाजीत होता है, वो wound healing in the colon ileum, मतलब जो आपके हेपेटिक होते हैं, इलियम के जो अल्सर होते हैं उन सब में इनका यूज किया जाता है। तो I hope ये आपको जो nutraceuticals का सेकंड पार्ट था जिसमें हमने बात की health benefit and role of the nutraceutical in ailment like diabetes, severe disease, cancer, irritable bowel syndrome and various gastrointestinal disease, ये आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया तो समझ video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करके हमको जरूर बताइएगा कि आपको video कैसा लगा। Thank you for watching the video from the latest learn pharmacy.